हेलो स्टूडेंट्स, आज का जो हमारा Optics सीरीज़ में नेक्स्ट लेक्चर रहेगा वो है the particle nature of radiation. अब तक देखिए रेडिएशन के नाम से आपके मन में जो है क्रस्ट और ट्रफ ही घूमते आए हैं, लेकिन जो रेडिएशंस हैं, चाहे आप विजिबल लाइट की बात करें, चाहे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स की बात करें, अल्ट्रावायलेट लाइट की बात करें, इंफ्रारेड रेज की बात करें, गामा रेज की बात करें, एक्स रेज की बात करें, तो आप उनको रेज ना कह के, आप उनको वेव्स ना कह के, आप उनको एक पार्टिकल भी कंसीडर कर सकते हैं। तो अब ये देखिए ये कंसेप्ट कहाँ से आया। हमारे पास दो इफेक्ट्स हैं, one is known as photo electric effect and Compton effect. देखिए यहाँ पे हमने मेंशन भी कर रखा है photo electric effect, Compton effect. ये हम पार्टिकल नेचर से ही डिस्क्राइब कर सकते हैं रेडिएशन के। अब एक बार थोड़ा सा गो थ्रू हो जाइए, ये ऑलरेडी आप प्लस टू में पढ़ चुके हैं कि कॉम्पटन इफेक्ट क्या होता है और फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट क्या होता है, तो आपको थोड़ा सा रिवाइव हो जाएगा। फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट में याद कीजिएगा कि हमने क्या किया था, हमने एक मेटल का सरफेस लिया था और इस मेटल के सरफेस पे ये जो सरफेस एलिमेंट्स हैं हमारे, इनके ऊपर हमने यहाँ पर फोटॉन्स डाल दिए थे। अब देखिए फोटॉन्स की एनर्जी को हम किससे इंडिकेट कर रहे हैं, एच न्यू से इंडिकेट कर रहे हैं। इसका मतलब हमने जो रेडिएशंस कंसीडर किए हैं उनको रेडिएशन ना मान के उनको हम पार्टिकल मान रहे हैं। It means ये एक एटम है आपका और इस एटम के ऊपर हमने एक पार्टिकल डाल दिया है, इसको कोलाइड करवा दिया है। और ये जो फोटोन है, जो पार्टिकल है, रेडिएशन को हमने मान लिया है, that is a combination of photons. वो आपके पास फोटॉन्स का एक कॉम्बिनेशन है और उस फोटोन की एनर्जी कितनी है, एच न्यू है। एच यहाँ पर प्लैंक्स कांस्टेंट है और न्यू यहाँ पर फ्रीक्वेंसी है। तो सोचिएगा कि फोटोन यहाँ पर जाकर स्ट्राइक किया और आपका जो आउटर मोस्ट में जो इलेक्ट्रॉन था उसको इतनी एनर्जी मिल गई कि ये इलेक्ट्रॉन जो है वो आपके एटम को छोड़कर चला गया। और आप जानते हैं इस एनर्जी को आप आयनाइजेशन एनर्जी कहते हैं। इसको यहाँ पर हमने वर्क फंक्शन से इंडिकेट किया है, फाई से इंडिकेट किया है। तो it means कि फोटॉन्स आपने डाले एच न्यू एनर्जी के और इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए सिर्फ फाई एनर्जी की रिक्वायरमेंट थी, यानी कि एच न्यू डैश एनर्जी की रिक्वायरमेंट थी। अगर एच न्यू बराबर है एच न्यू डैश के तो क्या होगा, आपका जो इलेक्ट्रॉन है वो सिर्फ इस सरफेस पर आकर खड़ा हो जाएगा, यहाँ पर इकट्ठे इलेक्ट्रॉन्स होना स्टार्ट हो जाएँगे। लेकिन मान लीजिए कि एच न्यू कि ये जो आपके फोटॉन्स हैं इनकी एनर्जी ज़्यादा है और इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए बाहर एनर्जी की रिक्वायरमेंट कम है, वो एनर्जी आपको कम चाहिए।
तो बाकी एनर्जी कहाँ जाएगी? एनर्जी का कंजर्वेशन लॉ क्या कहता है? Energy can neither be created nor be destroyed. चाहे आप केमिस्ट्री में पढ़ लीजिए, चाहे आप फिजिक्स में पढ़ लीजिए, हर जगह आपके पास यही होता है कि energy can neither be created nor be destroyed. तो कहीं ना कहीं एडजस्ट तो हमें करनी पड़ेगी। तो होगा क्या, मान लीजिए पाँच जूल का आपने फोटोन डाला, तीन जूल से इलेक्ट्रॉन निकल गया, बाकी के दो जूल क्या कर जाएँगे, इस इलेक्ट्रॉन को, निकले हुए इलेक्ट्रॉन को आगे की तरफ मूव करवा देंगे with the kinetic energy of two joules. तो ये आपकी फेमस फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन है। एच न्यू वो फोटॉन्स हैं जो आपने डाले, एच न्यू डैश इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए सरफेस तक लाने की एनर्जी है, और बाकी एनर्जी अगर बच गई फोटॉन्स की तो वो कहाँ चली जाएगी, as kinetic energy of electron चली जाएगी। तो याद कीजिएगा ये आपका फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट था। और फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट में ये जो इलेक्ट्रॉन्स आपके बाहर निकल रहे हैं इनको फोटो इलेक्ट्रॉन्स हमने नाम दे दिया था। सोचिएगा कि यहाँ पर इन रेडिएशंस को अगर आपने पार्टिकल ना माना होता तो क्या आप ये डिस्क्राइब कर पाते? फिर तो आप सिंपल सा एक फॉर्मूला यूज़ कर लेते कि आपकी वेव्स हैं, वेव्स हैं तो टकरा कर थोड़ी इधर उधर मूव कर जाएँगे और निकल जाएँगे इधर, थोड़ा सा डेविएट होकर। फोटो इलेक्ट्रॉन्स का एमिशन आप एक्सप्लेन ही तब कर पाएँगे जब आप Radiation को पार्टिकल मानेंगे कि एक बॉल से एक बॉल टकराई और दूसरी बॉल को उसने क्या कर दिया है, डिस्प्लेस कर दिया है। सिमिलरली कॉम्पटन इफेक्ट को याद कीजिएगा। कॉम्पटन इफेक्ट में हमने एक इलेक्ट्रॉन ले लिया था यहाँ पर रेस्ट में, और रेस्ट में जो इलेक्ट्रॉन लिया था उसके ऊपर रेडिएशंस डाल दिए थे। आप अल्ट्रावायलेट डालिए, आप कुछ भी डालिए, आपको पता है इस पार्टिकल की, ये जो रेस्ट में पार्टिकल है इसकी कोई ना कोई रेस्ट मास एनर्जी भी होगी, जिसको हम एम नॉट सी स्क्वायर से जानते हैं। अब एम नॉट सी स्क्वायर के बराबर जब तक एनर्जी तुम नहीं दोगे तब तक इलेक्ट्रॉन मूव नहीं कर पाएगा। तो एच न्यू जो एनर्जी है ये energy M naught C square से ज़्यादा होनी चाहिए, तब आपका ये इलेक्ट्रॉन मूव कर पाएगा। अगर बराबर हुई तो आपका मूव नहीं कर पाएगा, पूरी की एनर्जी, पूरी energy H nu is equal to M naught C square से कंज्यूम हो जाएगी। तो हम यहाँ पर ये कंसीडर कर रहे हैं H nu is greater than M naught C square. आप जानते हैं मास एनर्जी इक्विवेलेंस यही तो कहता है, mass can be converted into energy and energy can be converted into mass. तो एक इलेक्ट्रॉन जिसका रेस्ट मास, रेस्ट मास का मतलब क्या है, इलेक्ट्रॉन रेस्ट में था उस टाइम जब इसका मास मेजर किया गया वो हमारे पास एम नॉट है, तो ये कितनी एनर्जी के इक्विवेलेंट होगा, ये energy M naught C square के इक्विवेलेंट होगा। तो हमने एच न्यू Radiation डाले, Radiation भी मत कहिए, मान लीजिए कि एक पार्टिकल मारा इसको फेंक के और ये क्या कर गया, इलेक्ट्रॉन इधर चला गया और वो पार्टिकल इधर मूव कर गया। तो ये Radiation जो है ना आपके एच न्यू एनर्जी के, इसने क्या किया, कुछ एनर्जी आपके इस रेस्ट मास इलेक्ट्रॉन को दे दी और इसको यहाँ पर मूव करवा दिया।
अब देखिए पार्टिकल का मास एम नोट नहीं रहा, एम हो गया, और जो पहले वेलोसिटी v यहाँ पर ज़ीरो थी अब वो v हो गई है, और थीटा एंगल से आपने इसको एक्स एक्सिस के साथ डाउनवर्ड डायरेक्शन में डिफ्लेक्ट करवा दिया है। बाकी एनर्जी जो बच गई वो कहाँ जाएगी? Radiation आपने डाले थे, Radiation कुछ एनर्जी तो इलेक्ट्रॉन को देके जो एनर्जी बाकी बची वो बची एच न्यू डैश, तो ये एनर्जी आपकी यहाँ चली गई। सोच के देखिएगा कि अगर हम इनको पार्टिकल ना कंसिडर करते इन Radiation को, तो आप तो सिंपल कह देते कि Radiation जो है इसको टक्कर मारेगा और ये इधर की तरफ मूव कर जाएगा, डेविएट हो जाएगा विदाउट लूजिंग एनर्जी। तो यहाँ पर हम कॉम्पटन इफेक्ट को तभी तो एक्सप्लेन कर पाएँगे ना कि Radiation ना मान के इनको पार्टिकल मान ले, तो पार्टिकल से पार्टिकल टकराएगा, तो बिलियर्ड्स गेम में आपके पास यही तो होता है कि बॉल से बॉल टकराती है तो बॉल मूव कर जाती है। तो यहाँ पर हमने पार्टिकल का ये कंसिडर कर लिया, particle is colliding with this rest mass particle and again it is moving in the downward direction along x axis with making an angle of theta. तो ये जो सारी चीज़ थी ये हमें किसने एक्सप्लेन करवाई? ये हमें एक्सप्लेन करवाई आइंस्टीन ने। आइंस्टीन ने 1905, देखिए डेट्स याद रखिएगा, इससे आपकी मेमोरी भी इंक्रीज करती है। 1905 के अंदर आइंस्टाइन ने क्या किया, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट को और कॉम्पटन इफेक्ट को इसी हिसाब से समझाया कि हम वहाँ पर वेव्स नहीं डाल रहे हैं पार्टिकल्स के ऊपर, वहाँ पर हम एक तरह के पार्टिकल ही डाल रहे हैं। तो वेव्स को उन्होंने क्या कंसिडर कर लिया, Radiation को उन्होंने क्या कंसिडर कर लिया, पार्टिकल कंसिडर कर लिया। अब उन पार्टिकल की एनर्जी कितनी होगी, उनकी एनर्जी फिक्स है, क्वांटाइज्ड है। क्वांटाइज्ड का मतलब आप जानते हैं, जैसे आप स्टेयर्स चढ़ रहे हैं तो पहली आप सीढ़ी चढ़ेंगे तो एनर्जी ई वन है, उसके बाद दूसरी सीढ़ी चढ़ेंगे तो एनर्जी ई टू हो गई। क्या ई वन और ई टू के बीच में कोई, सीढ़ियों के बीच में कोई एनर्जी है? नहीं है। तो क्वांटाइज का मतलब है फिक्स अमाउंट ऑफ एनर्जीज है। तो हमने यहाँ पर जो पार्टिकल कंसीडर किए हैं, Radiation को हमने जो पार्टिकल माना है उनको क्या नाम दे दिया, फोटॉन्स, और फोटॉन्स की एनर्जी फिक्स कर दी है एच इंटू न्यू। तो एच क्या है आपके पास, एच आपके पास है Planck's constant 6.6 into ten raise to power minus thirty four joule second. Unit याद रखिएगा और इनकी वैल्यूज याद रखिएगा, तो आगे जब आप एंट्रेंस वगैरह देंगे तो बहुत इजी हो जाता है आपके लिए ये सारी चीज़ें। या तो आपको कभी ना कभी करनी पड़ेगी, इस साल नहीं तो अगले साल। उसके बाद न्यू किसको इंडिकेट करता है, आपने रेडिएशंस को फोटॉन्स कंसीडर किया है ना, आपने Radiation को फ्रिक्वेंसी कंसीडर किया है, पार्टिकल कंसीडर किया है ना, तो उस Radiation एक सेकंड के अंदर एक सिंगल पॉइंट में से कितने रेडिएशंस निकल रहे हैं, तो उसको हम क्या नाम दे देते हैं, फ्रिक्वेंसी कह देते हैं। तो अगर आपको Radiation की फ्रिक्वेंसी पता है, प्लैंक्स कांस्टेंट की वैल्यू पता है, तो आपको पता है कि वो Radiation किसको कोरस्पॉन्ड कर रहा है, वो Radiation ऐसे फोटोन को कोरस्पॉन्ड कर रहा है जिस फोटोन की, जिस पार्टिकल की एनर्जी कितनी है, एच न्यू है।
उसके बाद आइंस्टीन ने एक मज़े की बात और भी बताई है। आइंस्टीन ने ये कहा, अगर आपको एनर्जी पता है तो आप मोमेंटम बहुत इजीली निकाल सकते हैं। कंसिडर कीजिए, मैं आपको कह दूं कि एनर्जी है एम सी स्क्वायर और आपको कह दूं मोमेंटम निकालिएगा, पार्टिकल की वेलोसिटी सी है, बड़ा इजी है। मोमेंटम का फॉर्मूला क्या होता है? मास इंटू वेलोसिटी। तो क्या कीजिएगा, एनर्जी को सी से डिवाइड करवा दीजिए। तो एम सी स्क्वायर जिस पार्टिकल की एनर्जी थी अगर उसको सी से डिवाइड करवा दिया तो एक सी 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 कैंसिल हो जाएगा, m into c, that is mass into velocity, and you will get the momentum. तो जब भी आपको किसी भी रेडिएशन की, किसी भी फोटोन की एनर्जी पता हो और ये पता हो कि वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस हैं, if they are electromagnetic radiations, तो आपको पता है कि वो एयर के अंदर कितनी वेलोसिटी से, वैक्यूम के अंदर कितनी वेलोसिटी से चल रहे होंगे, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स कितने से चलती हैं, three into ten raise to power eight metre per second, and you know very well it is indicated by c. तो हमें पता था कि फोटोन की एनर्जी एच न्यू है, and these photons are nothing, these are radiation, and these radiation are electromagnetic waves. अगर मैं ग्रीन लाइट, रेड लाइट यानी कि विबग्योर में वाइट लाइट की बात करूं तो कितने से चल रहे हैं एयर में, सी से ही तो चल रहे हैं। तो आप अगर एच न्यू एनर्जी को सी से डिवाइड करवा देते हैं then you will get the momentum. And what is nu upon c? What is, uh, frequency upon wavelength? That is upon uh, frequency upon the velocity of radiation, that is wavelength. So h upon lambda, so P is equal to h upon lambda. It means a particle having mass m with velocity v, having momentum p, this particle is now no longer a particle, it is considered as a wave, and this wave is now having a wavelength of lambda. आप इसको दूसरी तरह से भी डिफाइन कर सकते हैं। मैं आपको कह दूं एक वेव है जिसकी वेवलेंथ लैम्डा है। अब मुझे ये बताओ कि उसको अगर मैं एक पार्टिकल कंसिडर करूं तो उसका मोमेंटम कितना होगा। पढ़ देने से कह दीजिए एच अपॉन लैम्डा, आपकी वेव, वेवलेंथ पता होगी, उस एच को डिवाइड करवा दीजिए उस वेवलेंथ से, जो भी रिजल्ट निकलेगा वो उस वेव को, को आप किस में कन्वर्ट करवा चुके, पार्टिकल में कन्वर्ट करवा चुके, और पार्टिकल का मोमेंटम अब कितना हो गया है, पी हो गया है। तो ये हमारे पास ओवरऑल क्या हो गया कि हमने पार्टिकल को पार्टिकल ना कंसीडर करके, या कहिए रेडिएशन को रेडिएशन ना कंसीडर करके क्या कंसीडर कर लिया, एक पार्टिकल कंसीडर कर लिया। अब देखिए इलेक्ट्रॉन का मास आप जानते हैं nine point one into ten raise to power minus thirty one K G. एक इलेक्ट्रॉन को मैं इलेक्ट्रॉन ना मान के एक वेव भी मान सकती हूँ। आप पॉजिटिव भी कह दीजिए कि अगर एक इलेक्ट्रॉन मूव कर रहा है तो आप उसको एक इलेक्ट्रॉन या फिर वेव ना कंसिडर करके आप एक पार्टिकल भी कंसिडर कर सकते हैं। तो ये दोनों स्टेटमेंट कॉन्ट्राडिक्ट हैं, आपस में वाइस वर्सा है कि एक वेव जो है पार्टिकल की तरह बिहेव कर सकती है तो एक पार्टिकल का बिहेवियर भी क्या हो सकता है, वेव की तरह हो सकता है। तो आप एक इलेक्ट्रॉन को जिसका मास आपको पता है, जिसका चार्ज आपको पता है, वो पार्टिकल नहीं रहा, अब वो एक वेव हो गया। और वेव क्या करती है? ऑब्स्टेकल के साथ जब lambda is equal to T होता है, इससे प्रीवियस लेक्चर में आपको मैंने बताया भी था, तो लाइट क्या करती है, कॉर्नर के साथ मुड़ना स्टार्ट कर देती है। तो ये जो इलेक्ट्रॉन है ये भी कॉर्नर के साथ मुड़ना स्टार्ट कर देगा, ये भी किसका फिनोमिना दिखा देगा, डिफ्रैक्शन का फिनोमिना यहाँ पर शो कर देगा। तो इलेक्ट्रॉन जिसका मास आपको पता है, जिसकी वेलोसिटी आपको पता है, जिसका चार्ज आपको पता है, it can behave like a wave, you can consider it behave like a wave. और आपको पता है वेव जो है वो किसका फिनोमिना शो कर सकती है, डिफ्रैक्शन का, when lambda is approximately equal to T. T is the thickness of the obstacle. तो यहाँ पर एक छोटा सा न्यूमेरिकल हम कर लेते हैं, क्योंकि न्यूमेरिकल बहुत आते हैं एंट्रेंस टेस्ट के अंदर। कंसीडर कीजिए कि आपके पास एक सोर्स है, सोर्स का मतलब क्या हो गया, लाइट या रेडिएशंस निकालेगा वो। तो आपके पास उसकी जो वेवलेंथ है five into ten raise to power minus five centimetre है, सोर्स से जो लाइट निकल रही है, जो रेडिएशंस निकल रही हैं। सोर्स जो एक सेकंड में एनर्जी निकाल रहा है वो एक जूल निकाल रहा है एक सेकंड में, इसलिए पावर कितनी हो गई सोर्स की, वन what हो गई। अब हमसे ये पूछा जा रहा है कि कैलकुलेट कीजिए कि फोटॉन्स कितने निकाल रहा है। तो इसका मतलब आपने करना ही क्या है, आपने तो इस वेव को फोटॉन्स में ही तो कन्वर्ट करवाना है। तो हम क्या करेंगे यहाँ पे, पहले तो हम हमारी वेव की एनर्जी निकाल लेंगे। तो एनर्जी हमें पता है वेव की कैसे निकलेगी, एच न्यू। और जो वेव की एनर्जी है वो वेव ही तो कन्वर्ट हुई है ना पार्टिकल में, वही वही वेव ही तो कन्वर्ट हुई है ना फोटोन में। तो जो वेव की एनर्जी है वही फोटोन की एनर्जी है। तो हमारे पास फॉर्मूला क्या है, एच न्यू। फ्रीक्वेंसी हमें गिवन नहीं है, हमें तो गिवन क्या है, वेवलेंथ। तो दुनिया की जगह सी अपॉन लैम्डा पुट कीजिए। एच की वैल्यू आप जानते हैं six point six into ten raise to power minus thirty four joule per second, C three into ten raise to power eight metre per second, lambda की value five into ten raise to power minus five centimetre given है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, सबको सी जी एस में कन्वर्ट करना पड़ेगा, एच को भी अर्ग्स के अंदर कन्वर्ट करना पड़ेगा और सी को भी सेंटीमीटर, मीटर पर सेकंड की जगह सेंटीमीटर में, या फिर आप एक काम और भी कर सकते हैं, लैम्डा को ही मीटर में कन्वर्ट करवा दीजिए। तो अगर आप लैम्डा को मीटर में कन्वर्ट करवा देते हैं, एच को आप एसआई यूनिट में ही रहने देते हैं, सी को भी आप three into ten raise to power eight metre per second रखते हैं, तो आपके पास एनर्जी आ जाती है आपके रेडिएशन की four into ten raise to power minus nineteen joule. ये रेडिएशन की एनर्जी ही तो फोटोन है, फोटोन ही तो आपके पास रेडिएशन है। तो अब ये देखिएगा, एनर्जी हमें दे रखी है कि एक सेकंड में कितनी एनर्जी निकल रही है, वन वॉट. तो हमें एक पार्टिकल की एनर्जी गिवन है, तो हम क्या करेंगे, total energy divided by the energy of one particle, तो हमें क्या मिल जाएगा, नंबर ऑफ पार्टिकल्स मिल जाएँगे। तो हमारे पास नंबर ऑफ पार्टिकल क्या कैसे आ जाएँगे, आप हमारे पास जो पावर है that is joule per second, उसको जूल से डिवाइड करवा दीजिए, तो एनर्जी से एनर्जी कैंसिल हो जाएगी, तो हमारे पास आ जाएगी एक figure, and this is the 2.5 into ten raise to power eighteen photons per second emit कर रहा है हमारा वो सोर्स जिसकी वेवलेंथ कितनी है 5 into ten raise to power minus fifteen centimetre, और जो एक सेकेंड में एक जूल की एनर्जी क्या कर रहा है, एमिट कर रहा है। तो बहुत इजी कंसेप्ट्स हैं और टाइम के साथ देखिएगा पार्टिकल को हम रेडिएशन कंसीडर कर रहे हैं क्योंकि कुछ चीज़ें हमें वहाँ पर समझानी है, हम उसको वेव नेचर से नहीं समझा पा रहे। तो photo electric effect and Compton effect, they are the constants because, uh, we can't define these photoelectric effect and Compton effect with the radiation nature of the wave. तो हमें क्या करना पड़ा, शिफ्ट करना पड़ा है। तो इसी तरह से कई जगह हमें क्या करना पड़ता है, हमारे एक, अ, कंसेप्ट अगर एक चीज़ वहाँ पर किसी प्रॉब्लम के ऊपर फिट नहीं हो रही तो हमें दूसरी कंसेप्ट के ऊपर वहाँ पर मूव करना पड़ता है।